जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके army, air force, navy, SSC GD के अंतर्गत आने वाली सभी अर्धसैनिक बलों के रिटन एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहना क्योंकि इस वीडियो में एक एक क्वेश्चन बहुत अच्छे और सिलेक्टेड लेवल का है। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा समय ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, which of the following rivers is known as Dakshin Ganga. ठीक है, निम्नलिखित में से किस नदी को दक्षिण गंगा के नाम से भी जाना जाता है? दोस्तों आपके एग्जाम में इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है कि निम्नलिखित में से किस नदी को दक्षिण भारत की गंगा के नाम से जाना जाता है। ठीक है, ऑप्शंस आपके सामने हैं दोस्तों। तो दक्षिण भारत की गंगा के नाम से जानी जाती है दोस्तों गोदावरी नदी। ठीक है, तो ऑप्शन सी क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों इस वीडियो में मैंने बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चन लेकर आया हूं जो कि आपके एग्जाम में बार-बार रिपीट होते हैं। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू है, when did India win its first Olympic gold medal in hockey. ठीक है, भारत ने हॉकी में अपना पहला ओलंपिक स्वर्ण पदक कब जीता? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर टू में आपसे ये पूछा जा रहा है कि इंडिया ने अपना हॉकी में, ठीक है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, हॉकी में पहला गोल्ड मेडल कब जीता। ठीक है, तो इंडिया ने दोस्तों 1928 में अपना हॉकी में जो है दोस्तों फर्स्ट गोल्ड मेडल जीता था। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, question number three. Question number three है हमारा, विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कौन सा है? Which is the biggest cricket stadium in the world. तो नरेंद्र मोदी स्टेडियम जो कि गुजरात में स्थित है, वर्ल्ड का सबसे बड़ा स्टेडियम है। ठीक है, तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, question number four. Question number four है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा शहर हुगली नदी के तट पर स्थित है? Which of the following city is situated on the bank of Hooghly river. Option है आपके बेंगलोर, बिहार, सिलीगुड़ी और कोलकाता। तो दोस्तों हुगली नदी के तट पर कौन सा शहर है? वो है दोस्तों कोलकाता। ठीक है, तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फाइव। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। फूट डालो और राज करो की नीति किसके द्वारा अपनाई गई? The strategy of divide and rule was adopted by. तो दोस्तों लॉर्ड मिंटो के द्वारा ये जो स्ट्रेटेजी अपनाई गई थी कि फूट डालो और राज करो। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर कौन सा होगा? Option A Lord Minto. अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि अगर दोस्तों आप इंडियन Army की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए मैंने स्पेशल एक प्लेलिस्ट बनाई है जिसमें मैंने आपके पुराने साल मतलब प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन थे उनमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट बार बार रिपीट होने वाले क्वेश्चंस के 500 क्वेश्चन जो है मैंने वो सेलेक्ट किए हैं। अगर आपने उसको नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, या फिर आप हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट पे आकर भी उस प्लेलिस्ट को सर्च कर सकते हैं। मैं गारंटी देता हूं दोस्तों कि एक एक क्वेश्चन उसी एग्जाम उसी जो है वो प्लेलिस्ट में से आपके एग्जाम में आना है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है दोस्तों, अकबर के शासनकाल के दौरान अदालत की भाषा निम्नलिखित में से कौन सी थी? Which of the following was the court language during the reign of Akbar. तो दोस्तों अकबर का जब शासनकाल था तो अदालत की भाषा कौन सी थी? पार्सियन यानी कि फारसी। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी फारसी। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, और सेवन नंबर क्वेश्चन होगा दोस्तों, who was the first deputy prime minister of India. Bharat के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाने जाने वाले वल्लभ भाई पटेल भारत के पहले उप प्रधानमंत्री थे। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी वल्लभ भाई पटेल। ठीक है, इनके लिए किस नाम से जाना जाता था? Iron man of India. अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, question number eight. Bihu is the folk dance of which of the following state. ठीक है, बिहू निम्नलिखित में से किस राज्य का लोक नृत्य है? तो बिहू जो है दोस्तों वो आसाम का एक प्रमुख त्योहार के साथ साथ वहां का लोक नृत्य भी है। ठीक है, तो ऑप्शन सी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, क्षेत्रफल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा देश सबसे छोटा है? Which among the following is the smallest country in terms of area. तो क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर देखा जाए दोस्तों तो वेटिकन सिटी वर्ल्ड का सबसे छोटा देश है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी वेटिकन सिटी।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, question number ten. Question number ten है हमारा, the total number of जजेस of the International Court of Justice is. अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की कुल संख्या क्या है? ठीक है, आईसीजे बोलते हैं दोस्तों इसके लिए, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस यानी कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। तो आपको बताना है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की कुल संख्या कितनी होती है। तो दोस्तों आईसीजे यानी कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जो जजेस होते हैं उनकी कुल संख्या होती है पंद्रह। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर इलेवन। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से कौन से भारतीय राज्य में स्थित है? Kanha National Park is situated in which of the following Indian state. तो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों कहाँ पर? मध्य प्रदेश में। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह होगा दोस्तों, in which state is the Golden Temple situated. ठीक है, स्वर्ण मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो स्वर्ण मंदिर कहाँ पर है दोस्तों? पंजाब के अमृतसर जिले में। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को देखने के बाद में अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करें। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, who was called Napoleon of India. किसे भारत का नेपोलियन कहा जाता था? तो दोस्तों भारत का नेपोलियन के नाम से किसको कहा जाता था या फिर नेपोलियन के नाम से किसको जाना जाता है? समुद्रगुप्त। ठीक है, तो ऑप्शन बी क्वेश्चन नंबर थर्टीन का एकदम सही आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, question number fourteen. Question number fourteen है दोस्तों, ASEAN was formed on. ASEAN का गठन किया गया था। तो आसियान जो है दोस्तों इसका गठन कब किया गया था? इसका गठन किया गया था आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ, यानी कि आठ अगस्त नाइनटीन सिक्सटी सेवन को इसका जो है वो गठन किया गया था। आसियान का दोस्तों हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जकार्ता, इंडोनेशिया में। लेकिन जब इसकी स्थापना हुई थी आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ में तो बैंकॉक थाईलैंड में हुई थी। ठीक है, स्थापना कहाँ हुई थी? बैंकॉक थाईलैंड में। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जकार्ता, इंडोनेशिया। और इसकी स्थापना कब हुई थी? आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ, यानी कि आठ अगस्त नाइनटीन सिक्सटी सेवन को आसियान की जो है वो स्थापना की गई थी। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, तैमूर ने भारत पर आक्रमण किया। ठीक है, तैमूर ने भारत पर आक्रमण कब किया? तो तैमूर ने दोस्तों भारत पर आक्रमण किया था तेरह सौ अट्ठानवे में। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है।
ठीक है, चलिए आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही था। और अगर आपको एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ, अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे Telegram Channel का लिंक दिया गया है ऊपर डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप टेलीग्राम में जाकर SHIVA ONLINE CLASSES सर्च करेंगे तब भी आपके लिए जो है वो हमारे Telegram Channel सबसे ऊपर मिल जाएगा। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल भी ना जाएं, क्योंकि हम आपको इसी तरह से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियोस जो है वो लेकर आते रहते हैं। चाहे आप किसी भी फोर्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।